आज हम शेयर करने जा रहे हैं आचार की रेसिपी और ये हम आंवला, हरी मिर्च और मूली से बनाएँगे। ये आचार काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में और इसे बना करके आप तुरंत खा भी सकते हैं। हरी मिर्च जो हमने लिया है, तीखे वाली हरी मिर्च है। मूली जो हमने लिया है, ये मोटी वाली मूली है और इसका आचार बहुत ही अच्छा बनता है। तो हमने मूली, आंवला और हरी मिर्च को पहले से धो करके रखा है और इसका पानी भी सूख गया है। मूली को छीलने के बाद अब हम इसे आगे और पीछे के भाग को कट कर लेते हैं और इसे टुकड़ों में काट लेते हैं। टुकड़ों में काटने के बाद इसे हम पतला पतला काटेंगे। आप जितना पतला रखना चाहते हैं रख सकते हैं, थोड़ा मोटा भी रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। मोटा जो होता है वो थोड़ा सूखने में टाइम लगता है और पतला वाला जल्दी सूख करके तैयार हो जाता है। तो इसी तरीके से हम सारे मूलियों को कट कर लेंगे। हमने सभी मूलियों को कट करके तैयार कर लिया है। इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं और नमक डाल देते हैं और इसे हम हाथों से मिक्स कर लेते हैं। हल्दी हम कलर के लिए डाल रहे हैं और नमक जो है पानी छोड़ने के लिए, क्योंकि मूली में नमक डालने पर ये पानी छोड़ता है। और इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि नमक जो है सारे मूलियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे हम दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देते हैं। अब हम आंवले को उबाल लेते हैं, कुकर में डाल देते हैं उबलने के लिए। ये जल्दी उबल करके तैयार हो जाता है। अगर आप कुकर में नहीं उबालना चाहते हैं तो पतीले में भी उबाल सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल दिए हैं, ढक्कन लगा देते हैं और गैस पर चढ़ा देते हैं। गैस को हम ऑन कर लेते हैं और दो से तीन सीटी आने तक इसे हम उबाल लेते हैं। हरी मिर्च के डंडल को तोड़ लेते हैं। इस हरी मिर्च का आचार काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में, ये तीखा भी होता है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर बिल्कुल ग्रीन है। तो ये आप ये वाला मिर्च का आचार डालिए, काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो इसी तरीके से हम सारे डंडियों को तोड़ करके तैयार कर लिए हैं और इसे अब हम चाकू से दो भागों में काट लेते हैं। मिर्ची में बीज भरा पड़ा है तो आप देख सकते हैं। मिर्च को आप इसी तरीके से काटिएगा ताकि मसाला जो है मिर्च में अंदर तक कोट हो जाए। अगर आपको ऐसा नहीं पसंद है काटना तो आप किसी तरीके से भी काट सकते हैं मिर्च को। मिर्च को छोटे-छोटे टुकड़ों में भी काटा जा सकता है, जो आपको पसंद हो उस तरीके से आप काट सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे मिर्च को काट करके तैयार कर लिए हैं। इसे हम प्लेट में रख देते हैं। मिर्च जो है हमने 250 ग्राम लिया है। अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो आप मिर्च की मात्रा बढ़ा सकते हैं। दो से तीन सीटी लगने के बाद हमने गैस को बंद कर दिया था। तो ढक्कन हटा के चेक कर लेते हैं कि आंवला जो है अच्छे से उबल गया है। इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। आंवला जो है गर्म है।
इसे हम कलछी की सहायता से ही निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आंवला जो है अच्छे से उबल गया है और इसे हम ठंडा होने देंगे। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो आंवला जो है आप देख सकते हैं कि ठंडा हो चुका है और इसे हम हाथों से फोड़ लेते हैं और बीज को अलग कर लेते हैं। एक एक करके आंवले को अलग कर लेते हैं। ऐसा करने से आंवले का अचार जो है जल्दी ख़राब नहीं होता है, क्योंकि इसका पानी जो है सूख जाता है आंवले को सुखाने पर। इसी तरीके से हम सारे बीज को निकाल लेंगे और आंवले को अलग-अलग कर लेंगे। तो हमने सभी को कर लिया है। अब इसे हम धूप में डाल लेते हैं। इसे सुखाने के लिए सूती का कपड़ा ले, ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी हो कपड़ा जो है सोख लेता है। बिल्कुल हम फैला देंगे, अलग-अलग कर देंगे। तो हमने सभी को फैला दिया है। अब हम हरी मिर्च को डाल देते हैं। इसे भी हल्का सा हम सुखा लेते हैं ताकि जो भी इसमें भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो सूख जाएगा। इसे फैला देते हैं। अब हम मूली को फैला देते हैं। मूली में काफ़ी पानी हो गया है, आप देख सकते हैं नमक जो है ज़्यादा पानी छोड़ दिया है। तो इसमें से मूली को निकाल लेते हैं और कपड़े पर फैला देते हैं। मूली को आप पहले छन्नी में छान लीजिएगा ताकि एक्स्ट्रा जो पानी है वो निकल जाए पहले से ही। मुझे जल्दी था इसलिए हमने पहले पानी को नहीं छाना है, पर कोई बात नहीं, हमें धूप में सुखाना है तो अच्छे से ये सूख जाएगा। तो इसे हम हाथों से फैला देते हैं ताकि ये जल्दी सूख करके तैयार हो जाए। तो इसे हमने फैला दिया है, अब देख सकते हैं। इन सभी को धूप में सूखने देते हैं। ये मूली का पानी बचा हुआ है, इसे हम फेंक देंगे, इसका कोई यूज नहीं है। अब हम पैन को गरम कर लेते हैं और उसमें हम तीन बड़े चम्मच सौंफ ले लेते हैं और इसमें हम एक चम्मच जीरा ले लेते हैं, आधा चम्मच मेथी दाना और दो चम्मच सरसों लेते हैं और ये बड़ी वाली सरसों है। और इन सभी को चलाते हुए हम भून लेंगे। सौंफ की खुशबू काफ़ी अच्छी आती है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। तो इसकी मात्रा हमने सबसे ज़्यादा लिया है और इसे चलाते हुए हम भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे इसका कलर जो है चेंज होने लगा है। इसे आप धीमी आंच पे ही भूनें, क्योंकि हाई फ्लेम पर मसाले जो है अच्छे से नहीं भून पाते हैं। कुछ मसाले भूनते हैं, कुछ मसाले नहीं भून पाते हैं। तो इससे आप लो फ्लेम पर ही भूनें। लो फ्लेम पर सारे मसाले अच्छे से भुन जाते हैं। मैं आपको बारीक से दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं ये भून करके तैयार हो गया है और ठंडा भी हो गया है। इसे हमने ठंडा कर लिया है। अब हम मिक्सी जार ले लेते हैं और उसमें सारे मसाले को डाल करके दरदरा पीस करके तैयार कर लेते हैं। तो इसे हमने दरदरा पीस करके तैयार कर लिया है। इसे मैं पास से दिखा देती हूँ, बिल्कुल ये दरदरा है। अब हम अचार की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे सारे सूख चुके हैं, आंवला, मूली और हरी मिर्च ये बिल्कुल अच्छे से सूख चुका है। अब हम इसमें मसाले को डाल देते हैं जो हमने भून करके और पीस करके तैयार किया है।
अब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं, कलर काफ़ी अच्छा आता है। हमने मूली में भी हल्दी पाउडर डाला है। तो यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिए हैं और इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार ही करिएगा, क्योंकि हरी मिर्च भी तीखी है, तो उसी हिसाब से आप मिर्च को डालिएगा। अब इसमें हम नमक डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार, और टेस्ट के अनुसार से आप थोड़ा ज़्यादा ही डालें, क्योंकि नमक से अचार जो है जल्दी ख़राब नहीं होता है। नमक को डालने के बाद अब हम इसमें तेल डाल देते हैं। तेल हम सरसों का लिए हैं, वो भी कच्चा लिए हैं। अगर आप अचार को धूप में नहीं डालना चाहते हैं तो तेल को पका करके और ठंडा करके डालें। तेल को हमने डाल दिया है और तेल को हम उतना डालेंगे जितना कि अचार में अच्छे से मिक्स हो जाए। इस अचार में हम ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे क्योंकि इसे हमें तुरंत बना के और तुरंत खाना है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा लग रहा है कि तेल की कमी है तो ऊपर से हम तेल भी डाल देते हैं। अगर आप सरसों का कच्चा तेल नहीं डालना चाहते हैं तो तेल को गर्म करके और ठंडा करके डाल सकते हैं। तो तेल को हमने डाल दिया है, अब इसमें तेल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मूली और आंवला हमने एक एक के जी लिया था और ढाई सौ ग्राम हरी मिर्च। मिक्स करने के बाद अचार को हम धूप में सुखा लेंगे। अगर एक्स्ट्रा पानी छोड़ेगा तो धूप में जो है सूख जाता है। तो इसे हमने धूप में सुखाने के बाद जार में डाल दिया है। ये अचार अभी से ही खाने के लिए तैयार है। इसमें आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा भी पानी नहीं है। अच्छे से इसे हमने सुखा लिया है। ये अब कभी ख़राब नहीं होगा। एक दो महीने पर इसे आप धूप में दिखा सकते हैं। ये सालों साल चला जाएगा अचार। ये अचार अभी से ही खाने के लिए तैयार है। एक बार इस तरीके से आप अचार ज़रूर बनाएं, टेस्टी लगता है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।